आप एक नॉर्मल सी वीडियो को जो एचडी में नहीं है उसको 4K ULTRA HD कैसे बना सकते हो, वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आपको किसी भी लैपटॉप की जरूरत नहीं है, किसी तगड़े से सिस्टम की जरूरत नहीं है। आपके पास एंड्रॉइड हो या आईफोन, आप दोनों से ही कर सकते हो। मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं, एक एक चीज को बड़े ध्यान से समझना। और हाँ, मैं आपको जिस एप्लीकेशन से एडिट करना सिखाऊंगा वो एप्लीकेशन को डाउनलोड कहां से, कैसे, किस तरह करना है, सब कुछ बताऊंगा। अगर आप एक नॉर्मल वीडियो को 4K ULTRA HD में कन्वर्ट करते हो, उसके बाद यूट्यूब पर अपलोड करते हो या इंस्टाग्राम पर अपलोड करते हो, भाई लिटरली मिलियंस में व्यूज मिलते हैं, मिलियंस में लाइक्स मिलते हैं। तो आप लोग भी ट्राई कर सकते हो। बहुत सारे लोग इस तरीके से पैसा भी कमा रहे हैं। यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं जिनकी वीडियो पर 40 मिलियन, 30 मिलियन, 20 मिलियन इस तरीके से व्यूज मिलते हैं। तो आप लोग क्यों नहीं कर रहे हो? बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है सभी के लिए। तो आपको सबसे पहले चले जाना है प्ले स्टोर एप्लीकेशन पर। प्ले स्टोर एप्लीकेशन जब आप ओपन करोगे उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है फ्री वीपीएन। तो फ्री वीपीएन आप सर्च करोगे तो आपके सामने बहुत सारे वीपीएन आ जाएंगे। अब आपको यहाँ पे एक वीपीएन मिलेगा, सिक्योर वीपीएन। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और इसको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है। तो अब इसको मैं ओपन करता हूं। ओपन करने के बाद ये थोड़ा सा ऐसे ही बेस्ट सर्वर फाइंड करेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, कनेक्ट पर क्लिक करना है। तो ये कनेक्ट हो चुका है, यहाँ पे आपका काम खत्म। अब आपको दो एप्लीकेशन की जरूरत पड़ने वाली है। पहला जो हमारा एप्लीकेशन है उसका नाम आप यहाँ पे देख सकते हो, इस एप्लीकेशन का नाम है विंक। ये आपको कहां से मिलेगा, इतना आसान नहीं है इसको ढूंढना, वो भी बताऊंगा। सेकंड एप्लीकेशन है capcut। तो आपको capcut को यूज करने के लिए तो वीपीएन लगाना ही पड़ेगा और ये आपको प्ले स्टोर पर नहीं मिलेंगे। तो आपको सबसे पहले विंक एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे मैंने यहाँ पे विंक एप्लीकेशन को ओपन किया तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बाकी की चीजों पे ध्यान नहीं देना है, जहां पे मैं आपको बोल रहा हूं वहां पे क्लिक करना है। ध्यान से देखो, यहां पे लिखा हुआ है क्वालिटी, तो आपको यहां पे क्लिक करना है। तो जब आप यहां पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। ये आपको ट्यूटोरियल दे रहा है। एक तो यहाँ पे एचडी, एक तो होता है नॉर्मल एचडी, सिर्फ एचडी, और एक होता है ULTRA HD प्लस, वो ये है। अब अगर आप इससे भी हाई लेवल पे जाना चाहते हो, बहुत ज्यादा नेक्स्ट लेवल पे, तो आपको जाना है पोर्ट्रेट। तो भाई पोर्ट्रेट में तो बिल्कुल क्लियर कर देता है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप ULTRA HD तक सही हो। ULTRA HD पे जाने के बाद आपको नीचे ट्राई now पर क्लिक करना है। यहां पे क्लिक करने के बाद आपको उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जिसका क्वालिटी बेकार है, जिस वीडियो को आप एडिट करना चाहते हो। तो अभी यहाँ पे मैंने एलविश यादव का एक वीडियो डाउनलोड किया, यहाँ पे मैंने क्लिक किया और ओके पर मैं क्लिक करता हूं। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो। सबसे पहले मैं आपको बिफोर दिखाता हूं। ये वीडियो का क्वालिटी देखो भाई कितना गंदा आ रहा है। तो अब मैं आपको आफ्टर दिखाता हूं, ये चेक करो, आपको फर्क खुद ही दिख गया होगा, बिफोर आफ्टर, बिफोर आफ्टर। अगर मैं यहां पे बैक करता हूं, एक बार मैं बैक चला जाता हूं, और यहाँ से जाता हूँ मैं पोर्ट्रेट पे, तो यहाँ पे ट्राई now पर क्लिक करता हूँ। तो अब मैं यहाँ पे इस वीडियो को ऐड करता हूँ और अगर मैं इसको जूम करके दिखाऊं तो ये चेक करना भाई कितना तगड़ा क्वालिटी हो जा रहा है, मतलब फेस बिल्कुल क्लीन, आप खुद ही देख सकते हो भाई, बिफोर आफ्टर, बिफोर आफ्टर। तो भाई हम ज्यादा नेक्स्ट लेवल पे तो जाएंगे नहीं, हम सिर्फ रखेंगे ULTRA HD पे और यहाँ पे हम ट्राई now पर क्लिक करेंगे और इस वीडियो को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद आप इसको प्ले करके भी देख सकते हो। तो अभी हमारी वीडियो का क्वालिटी बेकार है और अब हो चुका है बिल्कुल सही। बस उसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सेव का, तो बस आपको सेव पर क्लिक कर देना है। तो जब आप सेव पर क्लिक करोगे ये आपका गैलरी में सेव हो जाएगा। कंटिन्यू करो, गैलरी में सेव कर लो। तो भाई आपका वीडियो HD में तो हो चुका है। अब आपको जाना है कैपकट एप्लीकेशन में। कैपकट को जब आप ओपन करोगे यहाँ पे आता है मेन काम, इसको बड़े ध्यान से समझना एक एक स्टेप को। सबसे पहले आपको ऊपर की तरफ न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको उस वीडियो को सिलेक्ट करना है जिस वीडियो को आपने HD में कन्वर्ट किया। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और इस वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखो HD में है वीडियो। तो भाई इस वीडियो को ऐड करने के लिए आपको नीचे की तरफ ऐड पर क्लिक करना है। तो हमारा वीडियो यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब आपको क्या करना है, शॉर्ट्स वाले साइज में इसको कन्वर्ट करना है। वो कैसे करोगे, उसके लिए देखो नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन मिलेगा रेशो। तो जब आप यहाँ पे रेशो पर क्लिक करोगे तो आपको मिलेगा नाइन रेशो सिक्सटीन, टिकटॉक का एक सिंबल बना हुआ दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो क्लिक करोगे तो उसके बाद नीचे की तरफ राइट वाले आइकन पर आपको क्लिक करना है। Then आपको अपनी इस वाली वीडियो पर क्लिक करना है और इसको जूम कर देना है। जब आप इसको जूम कर दोगे तो ये देखो आपका शॉर्ट्स के साइज में कन्वर्ट होके आ चुका है। अब आपको यहाँ पे थोड़ी सी कलाकारी दिखानी है। ये चेक करो, वीडियो तो हमारा एकदम HD में बिल्कुल क्लियर नजर आ रहा है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आपको इस वीडियो की लेयर पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको थोड़ा सा आगे की तरफ जाना है, यहाँ पे आपको जाना है एडजस्ट पर। तो जब आप एडजस्ट पर क्लिक करोगे तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे ब्राइटनेस सेट करो जो आपको बेस्ट लगे। ये आपकी वीडियो की क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करेगा। मैं यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग कर रहा हूँ, थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट इसका बढ़ा देता हूँ और थोड़ी सी मैं इसकी सैचुरेशन बढ़ा देता हूँ, अगर एक्सपोजर जो भी है इसको बढ़ा देता हूँ, थोड़ी सी शार्पनेस भी बढ़ा देता हूँ। ठीक है, जो मेरे को सही लग रहा है वो मैं बढ़ा रहा हूँ। आपको ये बिल्कुल अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग करना है। कभी आप सोचो कि भाई जुन्नू भाई ने इतना किया तो मैं भी इतना कर देता हूँ। आपको बिल्कुल अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग रखना है। तो भाई मैंने अभी ये काम तो कर दिया, अपने अकॉर्डिंग सेट कर दिया। अब आपको क्या करना है, वापस से एडजस्ट में जाना है। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है छोटा सा फिल्टर्स, तो आपको फिल्टर्स पे क्लिक करना है। तो भाई अभी यहाँ पे दिखा रहा है नो इंटरनेट कनेक्शन, तो चलिए मैं रिफ्रेश करता हूँ। हो सकता है हमारा वीपीएन बंद हो गया हो, तो वीपीएन चेक करते हैं। इसको डिस्कनेक्ट करके दोबारा से कनेक्ट करते हैं, कभी-कभी ये दिक्कत आ जाती है। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो काफी सारे फिल्टर्स आ चुके हैं। अगर ये फिल्टर नहीं आते तो आपको वीपीएन को ऑफ करना है, डिस्कनेक्ट करना है, वापस से इसको ऑन कर देना है, ये सारे फिल्टर्स यहाँ पे आ जाएंगे। अब आपको यहाँ पे देखो लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा नाइट सीन्स, तो आपको नाइट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे एक ऑरेंज ब्लू नजर आ रहा है, तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो इसको मैं अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकता हूं, मतलब इससे क्वालिटी और अच्छा हो जाता है। मैं आपको फिर से बता दूं, ये आपको अपने अकॉर्डिंग रखना है। मैं कोई सा भी फिल्टर लगा रहा हूं, आपको वो नहीं लगाना है जो आपकी वीडियो की क्वालिटी के ऊपर एकदम सूट कर रहा है, वो आपको लगाना है। कभी आप सोचो कि जुन्नू भाई ने ये लगाया था, हम भी लगा देते हैं। तो भाई अभी मेरे को ये वाला सही सा लग रहा है थोड़ा सा, मैं अपने अकॉर्डिंग इसको ओके कर देता हूँ। तो भाई इतना करने के बाद ये चेक करो वीडियो का क्वालिटी मेरा तो भाई ओके हो चुका, मैं इससे सेटिस्फाई हो चुका हूँ। अब उसके बाद आपको लास्ट में आना है और ये कैपकट का लोगो आएगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और नीचे डिलीट वाले आइकन पर क्लिक करना है बस। अब आपको क्या करना है, ऊपर की तरफ देखो 1080p लिखा हुआ आ रहा है, तो आपको 1080p पर क्लिक करना है। यहाँ से अपनी वीडियो को 2K 4K कर देना है पहले वाले को, और यहाँ से अपनी वीडियो को 60 FPS कर देना है और इसको आप रिकमेंडेड यहाँ पे रख सकते हो। Then आपको वीडियो को एक्सपोर्ट करना है। वीडियो को एक्सपोर्ट करोगे तो आपका वीडियो हाई क्वालिटी में गैलरी में सेव हो जाएगा। तो भाई हमारा वीडियो यहाँ पे सेव हो चुका है। अब आपको डन पर क्लिक कर देना है। अगर आप इस वीडियो को गैलरी में जाकर देखोगे, जैसे मैं गैलरी में आ चुका हूं और वीडियो को प्ले करके देखता हूं तो वीडियो एकदम एचडी में हो चुका है। अगर मैं आपको पहले वाला वीडियो दिखाऊं, ये देखो भाई कितना ब्लर ब्लर सा वीडियो था, देख रहे हो कितना ब्लर वीडियो था। वीडियो को सेव करने के बाद आपको इस वाली वेबसाइट पर आ जाना है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Then आपको ऊपर की तरफ थ्री डॉट पर क्लिक करना है, then आपको यहाँ पे डेस्कटॉप साइट पर क्लिक कर देना है। अब आपको ऊपर की तरफ दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो यहाँ पे लिखा हुआ है साइन इन और एक लिखा हुआ है ट्राई फॉर फ्री। तो आपको साइन इन पर क्लिक करना है और आपके फोन में जो भी Mail ID है उससे यहाँ पे एक क्लिक में आप लॉगिन कर सकते हो। तो आपके सामने कुछ ऐसे ऑप्शंस आएंगे, बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो आपको कंटिन्यू विद गूगल पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपका Mail ID आ जाएगा जो भी आपके फोन में लॉगिन है। बस आपको वहां पे एक क्लिक करना है, जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। तो लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, तो आपको थोड़ा सा जूम करना है। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है क्रिएट अ न्यू वीडियो, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद प्लस वाले आइकन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको ऊपर की तरफ देखो यहाँ पे लिखा हुआ है इंपोर्ट मीडिया, तो जब आप इंपोर्ट मीडिया पर क्लिक करोगे तो यहाँ से परमिशन वगैरह दे देना। अब आपको अपनी गैलरी में जाना है। गैलरी में जाने के बाद जो वीडियो आपने सेव किया, 4K में सेव किया, वो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो जब आपका वीडियो यहाँ पे अपलोड हो जाएगा उसके बाद आप यहाँ पर एक क्लिक में एक क्लिक में जैसा चाहो उस तरीके का कैप्शन लिख सकते हो। आप जो स्क्रीन पर वीडियोस देख रहे हो ना, इस पर जो कैप्शन लिखा हुआ है, जो भी बंदा बोल रहा है वो इस सामने लिखा हुआ है, तो वो आप इस वेबसाइट से लिख सकते हो, बिल्कुल आसान है। तो अब आपको साइड में एक वीडियो नजर आ रहा होगा, यहां पे क्लिक करो और मैंने आपको डिटेल में सिखाया है कि कैसे डिजाइन के साथ कैप्शंस लिखा जाता है। वीडियो को यहां तक देख रहे हो तो लाइक जरूर करके जाना।